Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Pragati. आज मैं आपके लिए लेके आई हूं Durga Puja के लिए एक साड़ी लुक। ये Bengali saree look है, बट इस लुक को आप किसी भी फेस्टिवल पर ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि दिवाली, नवरात्रि, करवा चौथ। काफ़ी परफेक्ट लुक आया है, ये नीट एंड क्लीन लुक है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इस लुक को जब भी आप क्रिएट करते हैं तो आपको दो बातों का ध्यान रखना है। जब भी आप साड़ी को सिलेक्ट करें उसमें दो ही कलर हों, या फिर अगर कोई भी बॉर्डर वाली साड़ी आप लेते हैं दो कलर की तो उसमें ये लुक काफ़ी अच्छा आएगा। अगर आपके पास रेड एंड वाइट कलर के कॉम्बिनेशन में साड़ी है तो वेल एंड गुड। इस लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया था, चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
How we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians.
सबसे पहले जब भी आप कभी भी साड़ी को पहनते हैं, सबसे पहले अपनी हील्स को पहन लें, जिससे साड़ी का जो ओवरऑल लुक है वो काफ़ी अच्छा आता है। और यहाँ पर मैंने अपनी साड़ी का ब्लाउज़ पीस अभी तक कट नहीं करवाया है, तो मैंने इस ब्लाउज़ पीस को अंदर फोल्ड कर लिया है। और हमारी साड़ी की जो बेसिक टकिंग है, जो एक राउंड हम लोग घुमाते हैं, उसको हम कंप्लीट कर लेंगे, जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ। और लेंथ हम अपने अकॉर्डिंग लेंगे, पीछे से चेक करते हुए एक बेसिक टकिंग को कंप्लीट कर लेंगे। इस साड़ी लुक को क्रिएट करने में बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये काफ़ी जल्दी और easy saree draping है, जैसा कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पल्लू की लेंथ को मेज़र कर लेंगे, जैसा कि हर वीडियो में मैं सबसे पहले पल्लू की लेंथ की मेज़रमेंट करती हूँ। यहाँ पर पल्लू की लेंथ नॉर्मल पल्लू से थोड़ी ज़्यादा रहेगी, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। अब हम यहाँ पर प्लीट्स को बना लेते हैं। इसकी प्लीट्स को बनाना बहुत ही सिंपल और ईजी है और बहुत ही फटाफट बन जाती हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। जिस तरीके से मैंने किया है सेम आपको वही प्रोसीजर फॉलो करना है। इसमें दो या तीन तीन प्लीट्स आती हैं और काफ़ी फ्लैट लुक आता है आगे से। अगर आपका बेली फैट है तो वो भी इसमें हाइड हो जाएगा, बहुत ही अच्छा लुक आता है। तो ये दो प्लीट्स हमारी इस तरीके से हम टक इन कर लेंगे। आप चाहें तो सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं, वरना आप इस तरीके से भी रख सकते हैं। इसकी प्लीट्स जल्दी से निकलती नहीं है। काफ़ी चौड़ी प्लीट्स बनाई है क्योंकि हमने। फ्रंट की जितनी भी प्लीट्स आप बनाएंगे उनको बिल्कुल इक्वल रखिएगा, तो ही साड़ी की फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आएगी। लास्ट में बचे हुए फैब्रिक को हम इस तरीके से अंदर से टक इन कर लेंगे। तो चलिए आइए अब पल्लू की प्लीट्स को रेडी कर लेते हैं। सेम जैसे हम लोग नॉर्मल पल्लू बनाते हैं वैसे ही इसकी प्लेट को सिक्योर कर लेंगे। हाफ हाफ पार्ट में डिवाइड करके हम पल्लू को अच्छे से सिक्योर करेंगे, जिससे कि प्लीट्स में काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आएगी। अगर आपको पल्लू की प्लीट्स बनाना नहीं आता है तो इससे पहले मैंने कई वीडियो बनाए हैं और एक saree draping का वीडियो भी बनाया है, जिसमें मैंने पल्लू को दो तीन तरीके से जो पल्लू की प्लीट्स हैं उनको कैसे बना सकते हैं वो बनाना बताया है। उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो आगे भी सेम इसी प्रोसीजर को फॉलो करते हुए हम सारी पल्लू की प्लीट्स को एक साथ गैदर कर लेंगे और अच्छे से बनाएंगे।
अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल पाएँ। अगर आप मेरे saree draping के और भी वीडियोस को देखना चाहते हैं तो उसके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाके वहां से चेक कर सकते हैं। मुझे comment box में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इस साड़ी का ओवरऑल लुक आपको कैसा लगा है। इस लुक को आप Durga Puja के अलावा नवरात्रि में, करवा चौथ पे या फिर दिवाली पर या फिर किसी भी फेस्टिवल पर ट्राई कर सकते हैं, तो थोड़ा डिफरेंट साड़ी लुक आप क्रिएट कर पाएंगे। अगर आप अपनी साड़ी को हमेशा नॉर्मल तरीके से ड्रेप करते हैं और अगर आप कुछ डिफरेंट लुक क्रिएट करना चाहते हैं तो आप इस लुक को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। पल्लू की अच्छी से फिनिशिंग करने के बाद अब अपने हम लेफ़्ट साइड के शोल्डर पर पल्लू को सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे और शोल्डर पर सिक्योर करने के बाद हम उसको नीचे भी अपने कमर वाले पार्ट के पास सेफ्टी पिन से भी सिक्योर कर लेंगे, जिससे कि पल्लू की फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आएगी। और जो ये बचा हुआ फैब्रिक है इसको हम दो तरीके से इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। इसको हम इस तरीके से बैक साइड में ले जाकर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं। और जो दूसरा लुक मैं आपको बताने वाली हूँ, जैसा कि आपने देखा है जैकलिन ने ये जो लुक क्रिएट किया इस तरीके से, इसके जो बचे हुए फैब्रिक को हम अंदर बेली बटन के साइड पर टक करते हुए पूरा अंदर अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे और जो हमारा जैकलिन का लुक है जो उसने बंगाली साड़ी में क्रिएट किया था वो बिल्कुल अच्छे से आ जाएगा। आप चाहें तो यहाँ पर कॉर्नर पर इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर कोई सेफ्टी पिन नहीं लगाया है और मुझे ये साड़ी इस, इसी तरीके से काफ़ी कंफर्टेबल लग रही है। अब हम आगे की प्लीट्स को भी फिनिशिंग दे देंगे और यहाँ पर भी एक बैक साइड में सेफ्टी पिन से इसको सिक्योर कर लेंगे, जिससे कि पल्लू हमारा प्रॉपर तरीके से सेट रहे। यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद जो नीचे वाला पार्ट है उसको और अच्छे से फिनिशिंग देने के लिए आप वहाँ पर भी नीचे एक सेफ्टी पिन से उसको अच्छे से सिक्योर कर सकते हैं। फ्रंट वाले पार्ट को भी हम अच्छे से फिनिशिंग कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर नीचे भी एक, एक सेफ्टी पिन से सिक्योर कर सकते हैं। यहाँ पर मैं बाद में एक सेफ्टी पिन से उसको सिक्योर कर लिया है मैंने। अब मैं यहाँ पर एक वेस्ट चेन ऐड करूँगी। वेस्ट चेन को ऐड करने के बाद मैंने यहाँ पर कुछ एसेसरीज़ का यूज़ किया है, जैसे कि नेक पीस, इयरिंग और बैंगल्स। यहाँ पर मैंने जो ये बैंगल्स पहनी हुई हैं ये कोलकाता की फेमस बैंगल्स हैं। ये मेरी एक फ्रेंड है जो बंगाली है, वो उसने मुझे कोलकाता से ला के दी थी। हेयर्स को आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, या तो आप ओपन हेयर रख सकते हैं या फिर आप जूड़ा या बन भी बना सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर आपको दोनों लुक दिखाए हैं। आप अपनी चॉइस से अपने हेयर को स्टाइल कर सकते हैं। पल्लू को आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं और अगर आप पूरा बंगाली लुक क्रिएट करना चाहते हैं तो अगर आपके पास कोई चाबी का गुच्छा है या वो, और मेरे पास ये एक चाबी का गुच्छा तो नहीं है मेरे पास, एक ये पिन था जो हम साड़ी के आगे लगाते हैं, या फिर आप ब्रॉच के लीजिए। इस कॉर्नर वाले पार्ट में आप जो भी चीज़ बांधें तो ध्यान रखें वो थोड़ी सी हैवी हो। चाबी का गुच्छा क्योंकि ऑलरेडी हैवी होता है तो मैंने ये ब्रॉच लिया, ये मेरा थोड़ा सा हैवी है तो इसको मैंने अपने राइट साइड के शोल्डर पर डाला है। तो वो जो हमारा जो पल्लू का कॉर्नर है वो बार बार नीचे नहीं आ रहा है, वहाँ पर हमें सेफ्टी पिन से सिक्योर करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट लुक आ गया है। तो आप देखिए साड़ी का फाइनल लुक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.